हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel R K Munim chemistry classes पर। आज हम पढ़ेंगे Benzoin Condensation. अब देखिए Benzoin Condensation क्या होता है कि इसका नाम क्यों पड़ा Benzoin Condensation, क्योंकि जो प्रोडक्ट बन रहा है वो बेंजोइन बनता है। ये जो प्रोडक्ट बन रहा है इसको हम बेंजोइन कहते हैं। तो RPSC ने डायरेक्ट ये भी पूछ रखा है कि बेंजोइन का फॉर्मूला क्या होगा, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई बेंजोइन का फॉर्मूला क्या होगा, इसी के नाम पे पड़ा है Benzoin Condensation. अब क्या होता है benzoin condensation? Benzoin condensation is self condensation reaction given by aromatic aldehyde. Condition क्या दे रखी है, किसके द्वारा दी जाती है? Aromatic aldehyde in the presence of alcoholic sodium cyanide और अल्कोहलिक पोटेशियम साइनाइड। यहाँ पर अगर आपको सोडियम साइनाइड या पोटेशियम साइनाइड दिख जाए अल्कोहलिक, तो मान लीजिए कि रिएक्शन क्या होगी, Benzoin Condensation. और एरोमेटिक एल्डिहाइड आपने ले रखा है। अब देखिए एरोमेटिक एल्डिहाइड कोई सा भी हो सकता है, हेटेरो एरोमेटिक भी हो सकता है, लेकिन नॉर्मली हम एरोमेटिक की ही बात करेंगे। और अल्कोहलिक सोडियम साइनाइड या पोटेशियम साइनाइड की हम बात कर रहे हैं, प्रोडक्ट बन रहा है Benzoin Condensation. देखिए नेम रिएक्शन मेरे हिसाब से जो पार्ट है बहुत ईजी है, समझना बहुत आसान है। कई बार क्या होता है थोड़ा डिफरेंट मॉलिक्यूल दे देते हैं या डिफरेंट रिएक्शन दे देते हैं, तो थोड़ा सा उसको समझने में दिक्कत आ जाती है। लेकिन अगर थोड़ा सा भी आप ढंग से समझेंगे मैकेनिज्म को, तो अगर कुछ चेंजेस होते हैं रिएक्टेंट में तो आप प्रोडक्ट में आसानी से चेंज कर सकते हो। अगर आप केवल रट रहे हो तो, तो फिर आपको दिक्कत आएगी, लेकिन अगर आप समझ के कर रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखिए रिएक्शन की अगर हम बात करें, दो मॉलिक्यूल ले रखे हैं बेंजल्डिहाइड के six H five C H O, और साथ में क्या ले रखा है अल्कोहलिक सोडियम साइनाइड या पोटेशियम साइनाइड आप ले सकते हो, साथ में वाटर और हीट कर रहे हो। प्रोडक्ट क्या बन रहा है, बेंजोइन, ये आपके प्रोडक्ट बन गया। तो ये तो हो गई डायरेक्ट रिएक्शन। अब अगर हम मैकेनिज्म की बात करें तो देखिए मैकेनिज्म में क्या हो रहा है, मैकेनिज्म में सबसे पहले आपने ले रखा है साइनाइड। अब साइनाइड जो है वो क्या करेगा, न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा। किसका काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल। पहली बात तो इस पर एसिडिक हाइड्रोजन है नहीं, और दूसरा ये बहुत अच्छा बेस नहीं है, ये न्यूक्लियोफाइल अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये अच्छा न्यूक्लियोफाइल है और बेस अच्छा नहीं है, तो ये क्योंकि हाइड्रोजन है नहीं एसिडिक, तो ये न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा, अटैक करेगा कार्बोनिल पे। तो इसने क्या करा, अटैक करा कार्बोनिल पे, और ऑक्सीजन पे क्या आ गया, इलेक्ट्रॉन आ गया, ठीक है। तो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, साइनाइड ने अटैक कर दिया इस पर। अब ये साइनाइड ने अटैक कर दिया। अब देखिए साइनाइड का काम क्या है, साइनाइड क्या कर रहा है, एक तो अच्छा न्यूक्लियोफाइल है और वीक बेस है। दूसरी बात क्या है कि साइनाइड इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, उससे क्या हो रहा है कि ये जो कार्बन पे हाइड्रोजन है उसकी एसिडिक नेचर बढ़ रही है, और एसिडिक नेचर बढ़ रही है तो ये मैंने आपको बता रखा है कि अगर एक मॉलिक्यूल में दो साइट है तो जो ज़्यादा एसिडिक साइड है वहाँ पर हाइड्रोजन एग्जिस्ट नहीं करेगा, कम एसिडिक साइड पे एग्जिस्ट करेगा। तो साइनाइड ने क्या करा, इस हाइड्रोजन की एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ा दिया, तो ये जो H है ये यहाँ से निकल के कहाँ चल जाएगा, O पे चल जाएगा। तो जो H plus है वो किस पे चलेगा, O minus पे चलेगा। अब कार्बन पे क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज। अब ये एज ए न्यूक्लियोफाइल बिहेव कर रहा है, ये क्या कर रहा है, एज ए न्यूक्लियोफाइल बिहेव कर रहा है। अब ये जो न्यूक्लियोफाइल है ये दूसरे मॉलिक्यूल पर अटैक करेगा, तो जब ये दूसरे मॉलिक्यूल पर अटैक करेगा तो नेगेटिव किस पे आ गया, ऑक्सीजन पे आ जाएगा। तो आप देखेंगे सी सिक्स एच फाइव ये वाला मॉलिक्यूल पहले लिखा हुआ है, सी सिक्स H five C H और ये ओ, ठीक है, ये एच ऊपर लिख दिया और ये ओ माइनस आ गया। उसके बाद ये वाला कार्बन लिखा हुआ है, ये कार्बन लिखा हुआ है, साइनाइड हो गया और ओ एच हो गया और सी सी एच फाइव यहाँ पर लिख दिया। तो ये हमने क्या देखा, देखिए वापस से अगर रिकॉल करें तो सबसे पहले साइनाइड ने अटैक करा बेंजल्डिहाइड पे, बेंजल्डिहाइड पे साइनाइड ने अटैक करा, ओ पे माइनस आ गया। साइनाइड की वजह से कार्बन पे हाइड्रोजन की एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ गई, एच चला गया ऑक्सीजन के पास, कार्बन पे आ गया नेगेटिव चार्ज। फिर उस कार्बन ने अटैक करा दूसरे मॉलिक्यूल पर, तो जैसे ही दूसरे मॉलिक्यूल पर अटैक करा वापस से माइनस आ गया और इस पर साइनाइड प्रेजेंट है तो इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो ये वापस से क्या होगा, एच ट्रांसफर हो जाएगा। दो बार प्रोटॉन ट्रांसफर हो रहा है यहाँ पर, क्या हो रहा है, दो बार प्रोटॉन ट्रांसफर हो रहा है। तो ये आ गया एच, तो ये पर यहाँ पर एच आ गया। अब ये जो माइनस है वापस क्या करेगा, ये यहाँ से यहाँ और ये साइनाइड। अब साइनाइड क्या है, एक तो आपके वीक बेस है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है और गुड लिविंग ग्रुप है, और ये क्या कर रहा है, एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ा रहा है। तो यहाँ पर साइनाइड का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बिना आप ये रिएक्शन को इमेजिन नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपके साइनाइड निकल जाएगा, साइनाइड निकल जाएगा तो ये फाइनली आपके प्रोडक्ट बन गया जिसको आप क्या कह रहे हो, Benzoin कह रहे हो। अब यहाँ पर जो स्लो स्टेप है वो ये वाली स्टेप है, स्लो स्टेप है वो ये वाली स्टेप है, ये स्लो स्टेप है। तो देखेंगे स्लो स्टेप जो है उसमें एक तो बेंजल्डिहाइड का मॉलिक्यूल ये हो गया और एक ये हो गया। अब ये जो बन रहा है ये बेंजल्डिहाइड और साइनाइड से बन रहा है। तो ओवरऑल जब आप रेट लॉ देखेंगे तो आप देखेंगे कि जो बेंजल्डिहाइड है उसकी पावर टू है क्योंकि दो रिएक्टेंट काम आ रहे हैं और एक साइनाइड हो जाएगा। अब देखिए आप इसको एक चीज़ समझिए, अगर आपने काइनेटिक्स पढ़ा हो तो इंटरमीडिएट जो होता है उसको हम डायरेक्ट रेट लॉ में एज it is नहीं लिखते हैं, वो इंटरमीडिएट किससे बन रहा है उसके अकॉर्डिंग रेट लॉ में आता है। तो जब भी आप ओवरऑल रेट लॉ लिखते हैं आप रिएक्टेंट के सेंस में ही लिखते हैं। तो यहाँ पर आपने क्या लिखा, रेट इक्वल्स टू के। अब आपको पता है कि एक तो ये मॉलिक्यूल दिख ही रहा है और एक इंटरमीडिएट दिख रहा है, तो ये जो इंटरमीडिएट है किससे बना है, बेंजल्डिहाइड से बना है और साइनाइड से बना है। तो ओवरऑल बेंजल्डिहाइड के मॉलिक्यूल कितने हो गए, दो और एक हो गया साइनाइड। तो ये फाइनल आपके क्या हो गया, रेट लॉ हो गया। हालांकि ऐसे क्वेश्चन पूछे नहीं गए हैं कि रेट लॉ क्या होगा या ओवरऑल ऑर्डर क्या होगा, लेकिन पूछे जा सकते हैं और यहाँ पर अच्छे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो वो देखिए होगा क्या, वो क्या करेगा, मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर चेंज कर देगा। जैसे मान लीजिए ये जो है इसका साइड का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज कर दे, तो जब रिएक्टेंट चेंज होगा तो प्रोडक्ट में भी थोड़े वेरिएशन आएंगे। तो ये आप मान के चलिए कि वो रिएक्टेंट में कुछ ना कुछ चेंज करेगा, रिएक्शन वही रहेगी, मैकेनिज्म वही रहेगा, लेकिन रिएक्टेंट में अगर कुछ चेंज होता है तो उससे प्रोडक्ट में क्या चेंज होगा उसके हिसाब से आपको आंसर बताना है। तो ये था आपके Benzoin Condensation. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।